नमस्कार, कैसे हैं सभी लोग? दोस्तों, हम मैथ्स में Profit Loss पढ़ रहे थे, तो उसका बचा हुआ सेक्शन हम आज के इस सेशन में देखेंगे। फिर भी अगर कुछ बच जाता है तो हम एक पार्ट और लेकर के आ जाएंगे। लेकिन आपको Profit Loss से मैक्सिमम जितने क्वेश्चंस बनते हैं पॉसिबल है, हम आपको एक एक कराएंगे यहाँ पर। तो चलिए बिना समय गंवाए शुरू करते हैं आज का ये सेशन। आज के इस सेशन में हम फॉर्मूला बेस्ड दो क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे जो कि एग्जाम्स में रिपीटेडली पूछे जाते हैं और बहुत ही सिंपल फॉर्मूला है दोनों के दोनों, और उन पर बेस्ड जो क्वेश्चंस एग्जाम्स के अंदर आते हैं बहुत सिंपल होते हैं दोस्तों। क्वेश्चन लगता है भारी भरकम, लेकिन दो तीन चार सेकंड का क्वेश्चन होता है। तो चलिए उनमें से पहला हम डिस्कस करेंगे। मान लीजिए दोस्तों आपके पास दो पेंसिल हैं, एक ये पेन है जो इस इंटरेक्टिव पैनल के साथ में आया है, एक ये पेन है जो कि आपकी आईपैड के साथ में आया है। दोनों की पेन्स की कीमत में जो परचेज प्राइस है दोस्तों, इनमें दोनों की जो कॉस्ट प्राइस है दोस्तों, ऑब्वियस सी बात है दोनों की कॉस्ट प्राइस जो है दोस्तों अलग-अलग रही है। लेकिन आपने दोनों ऑब्जेक्ट, दोनों गुड्स को, दोनों पेंसिल्स को एक ही प्राइस पे बेच दिया। इनकी कॉस्ट प्राइस दोस्तों अलग-अलग थी, लेकिन आपने सेलिंग प्राइस जो है दोनों की एक ही रख दी। मान लीजिए दस हजार रुपए, या मान लीजिए पंद्रह हजार रुपए, या मान लीजिए पांच हजार रुपए। कॉस्ट प्राइस अलग-अलग थी लेकिन
सेलिंग प्राइस फिर सेम ही रख दी।
और क्या हुआ, एक पर लॉस हो गया, दूसरे पे प्रॉफिट हो गया। यह भी कंडीशन है। आपको एग्जामिनर क्या बोल रहा है, एक पेंसिल पर क्या हो गया, लॉस हो गया, और दूसरी पर प्रॉफिट हो गया। सेम सेलिंग प्राइस थी, कॉस्टिंग प्राइस अलग-अलग है। और तीसरी कंडीशन दोस्तों, जो प्रॉफिट और लॉस जो है, जितना इस पर प्रॉफिट हुआ उतना ही उस पर लॉस हो गया दोस्तों। मतलब Profit Loss परसेंटेज जो है वो कॉमन है। ऐसे क्वेश्चंस को आपको एग्जाम के अंदर कैसे करना है, बहुत टिपिकल क्वेश्चन नजर आता है दोस्तों, लेकिन दस पंद्रह सेकंड का काम है हार्डली उस क्वेश्चन को करने में। मतलब दो सेम ऑब्जेक्ट्स को, सेम कैटेगरी के ऑब्जेक्ट्स को आपने सेम सेलिंग प्राइस पर बेचा, एक पे प्रॉफिट हुआ, एक पे लॉस हुआ, और same percentage of profit and loss, same percentage profit and loss. मान लीजिए इस पे पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट हुआ, इस पे पंद्रह परसेंट का लॉस हुआ। माफी चाहते हैं दोस्तों, गला अभी तक थोड़ा ठीक नहीं है, अभी भी थोड़ा सा काढ़ा पी करके तैयार हुए हैं, तो कोई बात नहीं, I think आप लोग एडजस्ट करेंगे। दोनों ये जो बिजनेस किया दोस्तों हमने, इस बिजनेस में नेट प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ? सिंपल क्वेश्चन सबसे पहले ये भी आ जाता है, प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ। तो दोस्तों एक तो ये समझ लीजिएगा कि ऐसे क्वेश्चन में हमेशा क्या होता है, हमेशा नेट लॉस होता है। अगर आपने कोई दो चीजें सेम सेलिंग प्राइस पर बेची और कॉमन प्रॉफिट और लॉस हुआ, मतलब एक पर पंद्रह परसेंट का लॉस हुआ, एक पर पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट हुआ, तो नेट क्या होगा, नेट हमेशा लॉस ही होगा। कुछ निकालने की जरूरत नहीं है दोस्तों, आपसे पूछ लेता लॉस हुआ या प्रॉफिट हुआ, लिख दीजिएगा, डायरेक्ट क्लिक कर दीजिएगा, टिक कर दीजिएगा, लॉस हुआ है। और कितना लॉस हुआ है दोस्तों, ये नेट लॉस जो है ये कितना है, इसका एक सिंपल सा फॉर्मूला है, और वो फॉर्मूला क्या है हम आपको यहां पर दोस्तों आज की डेट में याद करा देते हैं, लाइफ टाइम के लिए आपको याद रहना चाहिए।
क्या है दोस्तों फॉर्मूला नेट लॉस को निकालने का? जो भी कॉमन प्रॉफिट हुआ, कॉमन प्रॉफिट और लॉस एक ही था ना दोस्तों, पंद्रह पंद्रह परसेंट, सोलह सोलह परसेंट जो भी होगा दोस्तों, common profit percent, common profit loss जो भी परसेंटेज में आपको दे रखा है अपॉन टेन की पावर दो, ये परसेंटेज में नेट लॉस आ जाएगा दोस्तों। समझिएगा, अभी आप क्वेश्चन में और समझोगे इसको। हमने बोला आपको इसमें दोस्तों इसकी सेलिंग प्राइस का कोई रोल ही नहीं है। हमने बोला दोनों पेंसिल्स को हमने ग्यारह ग्यारह हजार रुपए में बेच दिया, ग्यारह ग्यारह हजार रुपए में बेचा। एक पेंसिल पर सोलह परसेंट का प्रॉफिट हुआ, एक पर क्या हुआ सोलह परसेंट का लॉस हो गया। एक पर क्या हुआ प्रॉफिट हुआ, एक पर लॉस हो गया। ऐसे क्वेश्चन में जो आपको एक चीज और दी गई, ये ग्यारह हजार रुपए, कोई मतलब नहीं है दोस्तों इसका। आपको क्या करना है, कॉमन प्रॉफिट और लॉस, कॉमन प्रॉफिट और लॉस क्या, क्या दे रखा है दोस्तों यहां पर सिक्सटीन परसेंट, सिक्सटीन परसेंट ही प्रॉफिट है, सिक्सटीन परसेंट ही लॉस है। ऐसे क्वेश्चन एग्जाम्स के अंदर आते हैं। तो कॉमन प्रॉफिट और लॉस अपॉन इसको टेन से डिवाइड करना और उसका स्क्वायर कर देना। जो भी Profit Loss है उसको दस से डिवाइड करके उसका स्क्वायर कर देना, आपका आंसर आ जाएगा। अगर इस क्वेश्चन की बात करें यहां पर तो कॉमन Profit Loss कितना है दोस्तों सोलह। बार बार नहीं लिखना, एक ही बार लिखना है सोलह, क्योंकि प्रॉफिट ले लो चाहे लॉस ले लो, सोलह हुआ है। अपॉन टेन की पावर दो। मैंने आपको बोला है दोस्तों स्क्वायर याद रखने आपको पच्चीस तक के। सोलह का स्क्वायर होता है दो सौ छप्पन, दस का स्क्वायर होता है सौ, आंसर आ गया two point five six percent. यानी इस ट्रांजेक्शन में two point five six percent का लॉस हो गया है। यह फॉर्मूला दोस्तों आपको लाइफ टाइम के लिए याद रखना है। ऐसा क्वेश्चन आपको बोला किसी व्यक्ति ने अपनी दो कारें बेची, दोनों कारों को कितने रुपए में बेचा दोस्तों, दोनों कारों की सेलिंग प्राइस, कॉस्ट प्राइस अलग रही होगी, दोनों कारों की सेलिंग प्राइस जो क्या थी दोस्तों ढाई लाख रुपए थी, ठीक है। एक पर क्या हुआ पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट हो गया और दूसरे पे क्या हो गया पंद्रह परसेंट का लॉस हो गया। ऐसे क्वेश्चन में दोस्तों हमेशा क्या होगा, नेट लॉस होगा। और नेट लॉस परसेंटेज आप निकालने के लिए क्या करोगे, profit percentage loss percentage same है, कॉमन है, उस कॉमन को यहां पर लिखिएगा, common profit loss percentage upon दस से डिवाइड करना और इसको टू से स्क्वायर कर देना। पंद्रह का स्क्वायर होता है दोस्तों टू ट्वेंटी फाइव, टेन का स्क्वायर होता है हंड्रेड और कितना आ गया two point two five percent और ये लॉस होगा। ये एग्जाम्स का रिपीटेड क्वेश्चन है दोस्तों। अब आप खुद समझिएगा इस क्वेश्चन में करने में कितना टाइम लगा दोस्तों, हार्डली तीन सेकंड लगेंगे आपको। आप सोचते हो ना कि सर 36 सेकंड का जो टाइम है एग्जाम्स में कम मिलता है, कहीं से कम नहीं है दोस्तों, केवल आपकी प्रैक्टिस पे, आपकी स्किल पे, आप कहां से पढ़ रहे हैं, कैसा पढ़ रहे हैं, क्या पढ़ रहे हैं, सब कुछ केवल और केवल इस पे डिपेंड करता है। हमने दोस्तों आज के सेशन में अभी तक आपको ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर करा दिया है। बच्चों की कॉल्स आती हैं दोस्तों, बच्चे बोलते हैं सर कोई DSSSB के लिए कोई कोचिंग में कोई पार्ट वन क्लियर नहीं करा रहा। तो दोस्तों हमारा सीधा सा सिंपल सा कहना है, हम केवल पार्ट वन के कोई एक्सपर्ट तो है नहीं, हमें जितना आता है, हम जितना अच्छा समझते हैं, जितना सीखा है हमने और जितना सीखते हैं उसको आप लोगों के सामने लाने की कोशिश करेंगे। अगर आपको अच्छा लगता है आप कंटिन्यू कीजिए, हमें इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि कौन क्लासेज वाला, हम किसी से, हमारा कोई दोस्तों जाति दुश्मन नहीं है। नर्सिंग में जो पढ़ा रहा है, अच्छा पढ़ा रहा है, वो हमारा मित्र है, समझ लीजिए, सब मित्र हैं दोस्तों, हम किसी का नाम नहीं लेना चाहते। आपको जहां से पढ़ना अच्छा लग रहा है आप वाकई में पढ़िएगा वहां से। और जो इस तरीके की बातें हैं कि साहब यहां से तो नर्सिंग पढ़ने को मिल जाएगी, DSSSB का पार्ट वन तो nursingSmart वाले सर अच्छे से करा ही रहे हैं, हमें इस चीज़ से भी कोई फर्क नहीं पड़ता दोस्तों। आपका हमारा एकमात्र ऑब्जेक्टिव है अच्छे लोग एग्जाम क्लियर करके प्रोफेशन में आएँ और प्रोफेशन के अपग्रेडेशन के लिए काम करें, केवल और केवल हमारा इतना ही ऑब्जेक्टिव है। तो ये सारी सेकेंडरी बातें हैं दोस्तों कि कौन आपको क्या बोल रहा है, कौन आप क्या सोच रहे हैं, आप क्या सोच रहे हैं, किसके बारे में आप क्या सोच रहे हैं, हमारे लिए अच्छा सोच रहे हैं दोस्तों, अच्छा लगता है हमें। आप हमारे कार्य की सराहना कर रहे हैं कॉल टेक्स्ट करके, हमें अच्छा लगता है, मोटिवेशन मिलती है। इसीलिए दोस्तों विषम परिस्थितियों में भी हम कोशिश करते हैं कि आप लोगों के लिए कम से कम छोटा ही सही कुछ तो लेकर के आएँ। तो इसीलिए आज का सेशन हम यहाँ पर कंटिन्यू कर रहे हैं। तो ये एक क्वेश्चन हमने क्लियर करा दिया है। दो ऑब्जेक्ट्स को आपने सेम सेलिंग प्राइस पे बेचा, लेकिन एक पे प्रॉफिट हुआ, दूसरे पे उतना ही परसेंटेज में लॉस हुआ। इस ट्रांजेक्शन में आपको नेट प्रॉफिट होगा या नेट लॉस होगा, कुछ जरूरत नहीं है दोस्तों, हमेशा नेट लॉस होगा। ये भी एग्जाम्स के अंदर क्वेश्चन आ जाता है कि प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ, जी लॉस हो गया, कितना परसेंट लॉस हुआ, जो कॉमन था यहाँ पर कॉमन प्रॉफिट और लॉस है उसको आप यहाँ लिखिएगा, 10 से डिवाइड कीजिएगा, स्क्वायर कर देना, आपका आंसर आ गया। एग्जाम्स का चाहे से आप एसएससी सीजीएल ले लीजिए, हायर सेकेंडरी लेवल ले लीजिए, DSSSB ले लीजिए और अदर एग्जाम्स ले लीजिए, उसमें रिपीटेड क्वेश्चन है दोस्तों। ये हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों देखिएगा, इस दुनिया में छलावा बहुत है दोस्तों। आप दुकानों पे सामान खरीदने जाते हैं, कपड़ा खरीदने जाते हैं, आप बोलते हैं सर ये शर्ट बता दीजिए, और लास्ट में बार्गेन करते हुए आपका दुकानदार किस पे आ जाता है कि साहब आपको लिस्ट नहीं दिखाता, साहब देखिए ये अरे महेश लेके आइए वो रेट लिस्ट बताइए साहब को, है ना। और साहब इतनी देखो, ये तो पाँच सौ रुपये की खरीद है जी इतनी, ठीक है, और आपको बताता है, फिर भी वो प्रॉफिट कमाता है। चलो इस शर्ट तो जो माप तोल वाली चीज नहीं है दोस्तों, जो हम क्वेश्चन डिस्कस करने जा रहे हैं वो उस माप तोल के ऊपर है जिसमें आपको दुकानदार बोलता है कि सर पचास रुपए की खरीद है इसकी, पचास रुपए केजी की, और या फिर पचास रुपए लीटर की सर खरीद है, या फिर लीटर की खरीद है, और सर इसी रेट में मैं आपको दे रहा हूं। और फिर भी बेवकूफ तो है नहीं दोस्तों वो, जो कि अब आप बोलोगे सर आप बेवकूफ हो गया। जी दोस्तों हमें भी प्रॉफिट हो रहा है, टेंशन मत लीजिए, कहीं ना कहीं से ना आप लोगों की खुशी में हमें प्रॉफिट हो रहा है, टेंशन मत लीजिए। पचास रुपए की खरीद में इसी कॉस्ट प्राइस पे आपको वो बेच दे रहा है, यही सेलिंग प्राइस है उसकी, लेकिन फिर भी प्रॉफिट कमा रहा है। कैसे? नायक मूवी में कैसे कमा रहा है दोस्तों? अपना जो तकड़िया है ना दोस्तों, उसका जो वेट है, वेट का मतलब वेइंग स्केल है, उसमें कुछ गड़बड़ कर रखी है। क्या कर रखा है दोस्तों? इस एक किलो की जगह पर क्या तोल के देता है आपको? 900 ग्राम ही तोल के दे रहा है, साढ़े नौ सौ ग्राम ही तोल के दे रहा है। 50 ग्राम कमा लिया ना दोस्तों, 50 ग्राम कम दिया, इसका मतलब 50 ग्राम आपसे कमा लिया ना उसने, तो क्या होगा दोस्तों? प्रॉफिट ही। देखो कॉस्ट प्राइस के इक्वल तो सेलिंग प्राइस हो ही गई, तो यहां पर तो नो प्रॉफिट नो लॉस था, लेकिन अब 50 ग्राम या 100 ग्राम आपको कम दे दिया तो वो तो प्रॉफिट कमा लिया ना। इसका मतलब ऐसे केसेज में जब दुकानदार आपको बोलता है कि साहब आपको मैं ये चीज कॉस्ट प्राइस पे बेच रहा हूं, मतलब पचास रुपए में खरीदी थी, जितने रुपए में खरीदी है उतने में बेच रहा हूं, लेकिन फिर भी वो प्रॉफिट कमा लेता है। कैसे? आपको कम तोल करके। एक लीटर सरसों तेल का रेट आपको सेम आई भी रेट एक सौ पैंतीस रुपए में देने का वादा करके, और वाकई में उतने में ही आया उसको, लेकिन फिर भी आपसे प्रॉफिट कमा लिया। कैसे कमा सकता है दोस्तों? एक ही तरीका है उसके पास में कि आपको एक लीटर की जगह पर 900 एम एल दे दे, हज़ार एम एल की जगह पर 900 एम एल दे दे, 975 दे दे, 950 दे दे, 925 दे दे, कमा गया दोस्तों। उतना एम एल तेल जो उसने बचाया है उसको किसी को तो बेचेगा, इसका मतलब उसने प्रो-, ऐसे केसेज में वो हमेशा प्रॉफिट में रहेगा। लास्ट वाले में क्या था दोस्तों? लॉस में था। ऐसे केसेज में हमेशा उसको क्या होना है? प्रॉफिट ही होना है। और अब एग्जामिनर आपसे पूछता है, सीधा सिंपल क्वेश्चन देखता है, आप क्वेश्चन को देखते हो चकरा जाते हो कि साहब कैसे करें। बहुत सिंपल फार्मूला है दोस्तों इसका भी कि ऐसे क्वेश्चन को आप कैसे सॉल्व करोगे। हम दोस्तों ये कोई नहीं, हम कोई अनोखा तो बता नहीं रहे हैं दोस्तों, पूरी दुनिया बताती है यही चीजें जो हम बता रहे हैं, लेकिन आप लोगों तक दोस्तों सुविधाजनक रूप से इस चीज को लेकर के आना हमारा मकसद है, ऑब्जेक्टिव है। तो ऐसे केसेज में प्रॉफिट होगा कि लॉस होगा? प्रॉफिट होगा। कितना होगा दोस्तों? वो तो एग्जामिनर भी आपको बोल देगा कि साहब प्रॉफिट हो रहा है और प्रॉफिट परसेंटेज आप निकाल करके हमें बताइए कितना प्रॉफिट दोस्तों उसको हो रहा है। सिंपल सा फॉर्मूला है उसका भी। क्या फॉर्मूला है दोस्तों? जो एरर, एरर का मतलब क्या था दोस्तों? आपको हजार एम एल सरसों तेल का नाम लेकर के उसने 900 ml चिपका दिया, ठीक है ना, 100 ml गड़बड़ कर ली। एरर कितना है दोस्तों, कितनी त्रुटि है इसके अंदर, कितना एरर है दोस्तों, कितना कम दे दिया। एरर का मतलब कितना कम दे दिया, 100 ml कम दे दिया। वही क्या है, ये एरर आपको यहां पर लिखना है। नीचे किससे डिवाइड करना है दोस्तों, इसको डिवाइड किससे करोगे दोस्तों, इसको करेक्ट स्केल से। करेक्ट स्केल का मतलब दोस्तों जो देना चाहिए था उसको, correct scale minus again error. अब आपको दोस्तों ये एग्जाम का क्वेश्चन हम बताए थे दोस्तों कि कैसे इसको सही करना है, कैसे आप इसको समझ पाओगे आप इसको। एरर, एरर कितना, 100 ml का। करेक्ट स्केल क्या था, कितना देना था, 100 ml, 1000 ml देना था। एरर कितना है, अगेन 100 ml है दोस्तों। ये आंसर आपका आ गया। कैसे आया दोस्तों, अगर आपसे बोला कि साहब सरसों का तेल एक सौ पैंतीस रुपए खरीदे, एक सौ पैंतीस रुपए में आपका दे रहा हूं, लेकिन फिर भी प्रॉफिट कमा गया, कैसे, कैसे कमाया, उसके पास जो काम करता है ना महेश, उसने आपको बताया कि साहब इसने आपको हजार एम एल की जगह नौ सौ एम एल दे दिया। अब आपसे पूछ रहा है एग्जामिनर कि साहब उसने प्रॉफिट कितना कमाया, कितना कमाया दोस्तों, एरर कितना है, 100 का एरर है दोस्तों। ये आपको यहां पर 1 लीटर लिख देगा दोस्तों, वैल्यूज में यूनिट्स में डिफरेंस देखिएगा, यहां पर लीटर है, यहां पर एमएल है, तो आप इसे 1 लीटर को 1000 एमएल में कन्वर्ट कर लेना। सबसे पहली बात तो 100 एमएल का डिफरेंस है, एरर है। अपॉन करेक्ट स्केल क्या था, 1000 एमएल का था, माइनस कितना एरर कर दिया दोस्तों, अगेन ये ऊपर वाली वैल्यू आप यहां पर लिख देना इंटू 100। आ गया दोस्तों आपका आंसर कितना आया, ऊपर 100 नीचे 900 और इंटू 100, ये दोनों बिंदियां कट गई। 100 को 9 से डिवाइड करोगे तो क्या आएगा, ग्यारह नौ निन्यानवे, एक बच गया, ये ग्यारह सही एक बटा नौ परसेंट दोस्तों क्या आ गया, प्रॉफिट आ गया। आपसे लगभग 11% का प्रॉफिट कमा गया दुकानदार। समझ रहे हो दोस्तों, ऐसे क्वेश्चंस को आप देखना, इस क्वेश्चन को रटा जाएगा दोस्तों आपसे, ये कैसे रटा जाएगा फार्मूला। अब आप बोलोगे सर आपने लास्ट टाइम तो बोला था सर फार्मूला याद ही मत करना, अभी आप कैसे बोल रहे हो? नहीं बोलूंगा दोस्तों अभी भी मैं आपको प्रॉफिट परसेंटेज निकालने के लिए आपको तो एग्जाम में यह भी नहीं लिखना प्रॉफिट परसेंटेज कैसे करोगे, ऐसा क्वेश्चन कैसे दिमाग में आना चाहिए कि हमें बताया गया था कि कितना एरर आया है, 100 एमएल का एरर, अपॉन कितना देना था, 1000 देना था, माइनस अगेन एरर इंटू 100, ये आपका आंसर आ गया दोस्तों।
दोस्तों आप इस क्वेश्चन को जब करते हैं तो ऐसे भी कर सकते हैं, ऊपर एरर रखिए, नीचे वो रखिए जो आपको मिला है, जो दुकानदार ने दिया है, और फिर उसको 100 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपका क्वेश्चन आ गया, करेक्ट।
अब दोस्तों इसकी प्रैक्टिस के लिए दो दो तीन तीन क्वेश्चन का हम एक गूगल फॉर्म्स पे ही अपलोड कर देंगे, या तो आपको जैसे ही ये वीडियो अपलोड होगा उस समय तुरंत मिल जाएगा, या आप दो तीन घंटे का वेट कर लीजिएगा। इससे रिलेटेड पांच सात क्वेश्चन हम दस क्वेश्चन समझ लीजिए हम अपडेट कर देंगे आपकी प्रैक्टिस के लिए, वैसे ज्यादा जरूरत नहीं है। अब कुछ क्वेश्चन दोस्तों ट्रिकी क्वेश्चन हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं जो कि एग्जाम्स के अंदर पूछे भी गए हैं और पूछे भी जाते हैं। कैसे उनको करोगे दोस्तों, बहुत ईजी है, आपका दिमाग बस केवल दौड़ना चाहिए।
दोस्तों I hope question आपको नजर आ रहा होगा। क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक फ्रूट सेलर ने पांच रुपए के छह केले की रेट से खरीदा, यानी क्या किया उसने, आजादपुर मंडी से कैसे खरीदा, पांच रुपए के छह केले के हिसाब से उसने खरीद लिया, और फिर क्या किया उसने, तीन रुपए के चार केले के रेट से बेच दिया। अब उसको प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ दोस्तों, सबसे पहली चीज आपको ये पता होनी चाहिए। अब इस क्वेश्चन को आप कैसे सॉल्व करोगे दोस्तों, बहुत इजी है, लेकिन हम आपको थोड़ा सा बताएंगे कि कॉस्ट प्राइस क्या है। अब आपको कोई Profit Loss के लिए दोस्तों आपको क्या चाहिए होता है, हमेशा कॉस्ट प्राइस चाहिए होती है, सेलिंग प्राइस चाहिए होती है, Profit Loss आप निकाल ही लोगे। इस केस में दोस्तों कॉस्ट प्राइस क्या थी, आप देखिए दोस्तों, कॉस्ट प्राइस निकालने के लिए आप क्या करोगे, कॉस्ट प्राइस जिस पे खरीदा, कैसे खरीदा दोस्तों, उसने पांच रुपए के छह केले खरीदे, मतलब छह बनाना की रेट क्या थी दोस्तों, पांच रुपए, यही लिखा हुआ है ना। छह बनाना कितने के खरीदे दोस्तों, पांच रुपए में खरीदे। इसका मतलब एक बनाना की रेट कितनी आ गई दोस्तों, पांच बट्टा छह। दोस्तों अब आप बोलोगे कि सर ऐसे करना है क्या, जी नहीं दोस्तों, एग्जाम्स में आपका तुरंत दिमाग दौड़ेगा जब आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी तो। यानी कि पांच रुपए के छह केले हैं दोस्तों, तो एक केले की रेट क्या हुई दोस्तों, रुपयों में बनानाज के जो यूनिट्स हैं उसका भाग दे दीजिए, पांच रुपए में छह का भाग दे दिया तो आपने ये क्या आ गई दोस्तों आपके पास में कॉस्ट प्राइस आ गई। क्लियर है, ये इतना लिखने की जरूरत आपको नहीं थी, लेकिन हमने आपको केवल समझाने के हिसाब से बताया है। अब देखिएगा सेलिंग प्राइस निकालने के लिए आप क्या करोगे, सेम यही फार्मूला दोस्तों, छह रुपए के चार केले, मतलब चार बनाना की रेट क्या है दोस्तों, तीन केले, तीन रुपए, ठीक है। तो एक बनाना की रेट क्या आ गई दोस्तों, तीन बटा चार, ये क्या आ गई, सेलिंग प्राइस आ गई, ठीक है। ये तो हमने आपको पहली बात समझने के लिए चीजें बताई हैं, जब आप समझ गए हैं तो दोस्तों क्लियर कट आप क्या लिखोगे, कॉस्ट प्राइस क्या है, एक केले की रेट, एक बनाना की रेट क्या है दोस्तों, पांच, छह की रेट पांच है, छह, यहां पर दोस्तों आप कंफ्यूज मत हो जाना, पांच छह बटा पांच मत कर देना दोस्तों इसको कभी। आप सोचो अरे रेट पूछा भाई, रेट का मतलब छह किलो की रेट पांच है तो एक का कितना लगेगा, कम ही लगेगा ना पैसे दोस्तों, तो रुपयों के अंदर उसकी बनाना का बनाना से डिवाइड करोगे, ठीक है। सबसे बड़ी बात दोस्तों, कभी भी एक चीज दिमाग में रखना कि आपको बहुत सारी ऑब्जेक्ट्स की वैल्यू दे रखी हो तो फिर एक ही वैल्यू निकालने के लिए क्या होगी, ज्यादा थोड़ा ना होगी, कम होगी। कम का मतलब डिवाइड होगा। डिवाइड किसको करोगे दोस्तों, रुपयों को उसकी यूनिट से करोगे कि कितनी चीजें कोई रेट था उसका किलोग्राम का था या उसकी नंबर लिख रखी है उससे। तो कॉस्ट प्राइस का मतलब पांच बट्टा छह, पांच रुपए लग रहे थे किसके, छह के, तो एक का कितना लगेगा, पांच बट्टा छह। क्लियर है। सेलिंग प्राइस क्या आ गया दोस्तों, तीन रुपए लग रहे थे चार के, तो तीन रुपए अपॉन चार के लिए। क्लियर है, इतना तो क्लियर हो जाना चाहिए। अब नंबर्स दोस्तों हमारे पास में, रेट्स हमारे पास में क्या है, कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस हमारे पास में क्या है, फ्रैक्शन में है। कैसे पता लगाएं कि कौन सी नंबर ज्यादा है? ठीक है, आप बोलोगे सर डिवाइड करके पता लगा लेते हैं कौन सी नंबर ज्यादा है, तो ये तो सिंपल सी चीज है दोस्तों, हमें पता लग जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। देखो इसको डिवाइड किया, आठ से गया अड़तालीस और दो बच गया तो छह तीन अठारह, वापस बच गया तो पॉइंट आठ आठ तीन तीन आ गया, और ये क्या आ गया दोस्तों जीरो पॉइंट सेवन फाइव होता है ये तो सर ये तो कॉस्ट प्राइस ज़्यादा थी, सेलिंग प्राइस कम हो गई तो लॉस हो गया। ऐसे नहीं करना दोस्तों आपको कभी भी, ठीक है। नहीं आ रहा, कहीं पर कंफ्यूज हो गए तो हम तो सलाह नहीं देते दोस्तों ऐसी चीज़ों की। ऐसी सिचुएशन में आपको क्या करना होता है, दोनों नंबर का क्या लीजिए दोस्तों, एलसीएम लीजिए। एलसीएम एचसीएफ भी दोस्तों हम आपको पढ़ाएंगे, लेकिन फिलहाल यहाँ पर हमने काम चलाने के लिए इस क्वेश्चन में सिंपल हम पढ़ते आए हैं, बचपन में हम पढ़ते आए हैं, एलसीएम कैसे निकालेंगे दोस्तों, दोनों नंबर्स का क्या एलसीएम निकालेंगे, छः और चार का, तो बड़ी वाली नंबर का टेबल बोल लीजिए दोस्तों, छः दूनी बारह दोनों से डिवाइड हो रही है। और भी तरीके दोस्तों हम आपको बताएंगे, छः दूनी बारह, दो दस, और ये क्या हो गया दोस्तों तीन नौ। बड़ी नंबर कौन सी है दोस्तों, दस वाली नंबर है, किससे आई, इससे आई, इसका मतलब ये नंबर बड़ी है। इसका मतलब यहां पर क्या हो गया दोस्तों, cost price is more than selling price, खरीद ज्यादा की है, बेचना बेचा कम में है, ऑब्वियस सी बात है दोस्तों लॉस हो गया। लॉस निकालोगे दोस्तों तो कैसे आएगा, लॉस निकालोगे तो कॉस्ट प्राइस ज्यादा है, पांच बट्टा छह माइनस तीन बट्टा चार जो कि सेलिंग प्राइस है, इज इक्वल टू इनका एलसीएम निकालिए, बारह आया, छह दूनी बारह, दस माइनस चार तीन बारह, नौ, एक बट्टा बारह दोस्तों। इसका मतलब उसको क्या हुआ दोस्तों, लॉस हो गया एक बट्टा बारह का। अब ये तो लॉस ही था दोस्तों। लॉस परसेंटेज हमेशा कैसे निकालते हैं हम, हमेशा Profit Loss परसेंटेज हमेशा कॉस्ट प्राइस पर निकाला जाता है। तो लॉस कितना था, एक बट्टा बारह, ठीक है, अपॉन क्या कॉस्ट प्राइस, तो कॉस्ट प्राइस क्या थी, पांच बट्टा छह, पांच बट्टा छह। आप किसी फ्रैक्शन में दोस्तों किसी को आप ऐसे बट्टा में लिख रहे हो, अपॉन में लिख रहे हो, इसका मतलब सीधा सा कीजिएगा दोस्तों, इसको मल्टीप्लाई कीजिए और इसको उल्टा कर दीजिए, छह बट्टा पांच इंटू हंड्रेड, क्लियर है, छह दूनी बारह, पांच पांच दस और ये दोस्तों दस, टेन परसेंट का लॉस हो गया दोस्तों। आप बोलोगे कि सर आपने इतना टाइम लगा दिया इस क्वेश्चन में, जी नहीं लगा दोस्तों, अभी बता देते हैं हम इसको रिवाइज करके इस क्वेश्चन को। आप बोलोगे सर आपके दिमाग में रटा गया, जी नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, आप भी सेम ऐसे ही करोगे। पांच रुपए के छह के लिए दिए, इसका मतलब कॉस्ट प्राइस दोस्तों क्या आई, रुपए ऊपर रखिएगा, चीज की जो नंबर है वो नीचे रखिएगा। सेलिंग प्राइस क्या है दोस्तों, तीन रुपए के चार के लिए, तो यही दोस्तों आपको कैसे पता कि कौन सी चीज ज्यादा है, तो इसके लिए ऑब्वियस सी बात है आपको एलसीएम निकालना ही निकालना है।
अगर नहीं निकालते हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। अगर यहां पर आपने इसका एलसीएम नहीं निकाला तो भी कोई दिक्कत नहीं है। आप क्या करोगे दोस्तों, माइनस में अगर वैल्यू आ गई इसका मतलब वो लॉस ही है। आप इसको profit loss is equal to क्या करोगे दोस्तों, तीन बटा चार। आपकी बार दोस्तों इसमें से कर देते हैं, मान लेते हैं बार ये बड़ी नंबर है, तीन बटा चार माइनस पांच बटा छह कर देते हैं। दोनों का क्या आ गया दोस्तों, बारह आ गया, तीन नौ माइनस दो दस माइनस वन अपॉइंट ट्वेल्व आ गया दोस्तों। वैल्यू तो वही वही आएगी, वैल्यू तो वो की वही आएगी, लेकिन सिंबल माइनस का आ गया, इसका मतलब ये क्या हो गया, लॉस परसेंटेज हो गया दोस्तों। यहां पर आपको एलसीएम में टाइम वेस्ट करने की भी जरूरत, यहां पर आपको ये भी टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है कि कौन सी नंबर जो है वो एक बार ये करने के लिए, पहले तो नंबर बड़ी कौन सी थी, यहां पर डायरेक्ट आप एलसीएम निकाल करके नंबर कर लीजिएगा माइनस करके, कि माइनस का साइन आ गया तो क्या आ गया, लॉस हो गया, प्लस आया होता तो प्रॉफिट हुआ होता। एक बट्टा बारह क्या हुआ है दोस्तों, आपको लॉस हुआ है। लॉस हमेशा, Profit Loss हमेशा कॉस्ट प्राइस पे देखा जाता है। अपॉन, अपॉन को ऐसे भी लिख करके देख लीजिएगा दोस्तों, कॉस्ट प्राइस क्या थी, पांच बट्टा छह थी, इंटू हंड्रेड करेंगे दोस्तों तो इंटू हंड्रेड, ठीक है। इसको हटाने के लिए क्या करेंगे दोस्तों, मल्टी, अगर हम इसको मल्टीप्लाई करना चाहते हैं तो ये नंबर उल्टी कर दीजिएगा, छह बट्टा पांच कर दिए हमने, ये दो और ये दस हो गए दोस्तों। ये क्वेश्चन भी दोस्तों आपका मुश्किल से अठारह से बीस सेकंड के अंदर सोल्व होता है ऐसा क्वेश्चन। ये क्वेश्चन की नेचर भी ऐसी है, रिपीटेड आता है दोस्तों। हम आपको दोस्तों एक वो नहीं होता सेलेक्ट, आप सब्जी खरीदने जाते हैं मार्केट से, कैसे दीजिए आपने टमाटर, कैसे दिए जी आपने, चालीस रुपए किलो। आप क्या करते हो, एक एक सिंगल सिंगल टमाटर पिक करके अच्छे से अच्छा रखते हो, मंडी से नहीं खरीदने जा रहे हो आप, होलसेल मंडी से नहीं खरीदने जा रहे हो दोस्तों, आप रिटेल में खरीदने जा रहे हो। रिटेल में दोस्तों हमेशा अच्छे से अच्छी चीज देख करके खरीदी जाती है। वैसे ही दोस्तों हम आपको अच्छे से अच्छे क्वेश्चन यहाँ पर सेलेक्ट कर करके यहाँ पर बताएंगे ताकि आपका प्रैक्टिस जो है बेहतर से बेहतर हो सके। काफी बच्चों की छोटी सी शिकायत है कि सर आपने क्वेश्चन तो बता दिए, उसके बाद में हमारी प्रैक्टिस का क्या। जी हमने ऑनलाइन टेस्ट किसके लिए रखा है भाई, फिर उसके अंदर क्वेश्चंस रखे हैं और सेम वैसे ही क्वेश्चंस रखे हैं, आपकी प्रैक्टिस है तो इजीली आप क्वेश्चंस को कर पाओगे। थोड़ा बहुत ही तो मैं इधर उधर करता हूँ क्वेश्चंस को, जो कि इतना तो आपका दिमाग चलना भी चाहिए दोस्तों फिर, है ना। और इससे रिलेटेड क्वेश्चंस भी एग्जाम्स के अंदर आते हैं। देखना दोस्तों, एक क्वेश्चन मैं आपको और कराऊंगा सेम इसी तरीके का अभी, तो आपको समझ में आना चाहिए कि ऐसे क्वेश्चंस कैसे होते हैं। स्क्रीन पर देखिए दोस्तों, एग्जैक्ट सेम क्वेश्चन जो अभी हमने कराया था आपको। एक वेजिटेबल सेलर ने एक रुपए में दो की रेट से, यानी एक रुपए में दो की रेट से लेमन खरीद के लाया मार्केट से, यानी एक रुपए में उसको मिले दो नींबू, और उन्हें तीन रुपए में पांच की रेट से बेच दिया। तीन रुपए के पांच नींबू के हिसाब से बेच दिया। प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ और कितना परसेंटेज हुआ, समझिएगा दोस्तों। अब हमने जो पहले बताया था उसके हिसाब से नहीं बताएंगे। हमेशा आप क्या देखोगे दोस्तों, Profit Loss के लिए सबसे पहले आपके पास में कॉस्ट प्राइस होनी चाहिए। कॉस्ट प्राइस दोस्तों ये भी आपको एग्जाम में लिखने का इतनी भी जरूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन ठीक है हम समझा रहे हैं आपको इसलिए लिख रहे हैं। कॉस्ट प्राइस दोस्तों क्या हुई उसकी, एक रुपए में दो रुपए ऊपर चीजें नीचे दो दो दोस्तों, ठीक है ना। ये समझ में आएगी ना दोस्तों, रेट तो तभी आएगी जो रेट वाली चीज ऊपर रहेगी, तो हमने समझाया भी दोस्तों आपको, ठीक है ना। दो नींबू के एक रुपया, ठीक है ना, तो एक नींबू का एक बटा दो, तो यहां पर सिंपली आपको ऐसे लिखना है दोस्तों, वो मैंने थोड़ी ना करनी है आपको। ऐसे ही सेलिंग प्राइस क्या दोस्तों, तीन रुपए के, तो तीन रुपए के कितने आ रहे हैं, पांच आ रहे हैं, क्लियर है। अब Profit Loss दोस्तों परसेंटेज आपको क्या करना है, सेलिंग प्राइस में से कॉस्ट प्राइस माइनस कर देते हैं, देखते हैं कि प्रॉफिट हुआ है कि लॉस हुआ है, प्लस में आया तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। Profit Loss में से Profit Loss निकालने के लिए क्या करेंगे, एसपी माइनस कॉस्ट प्राइस होगी तो ही क्या आएगा ना, प्रॉफिट होगा ना, अगर ये प्लस में आ गया तो ठीक है, माइनस में आ गया तो क्या हो जाएगा, लॉस में हो जाएगा। तो सेलिंग प्राइस ज्यादा होनी चाहिए, तीन बटा पांच हम मान लेते हैं एक बार के लिए, माइनस एक बटा दो। लीजिए दोस्तों इनका एलसीएम कितना, दस, दो और तीन छह पांच, ये आ गया दोस्तों एक बटा दस, प्लस में ही आया है दोस्तों। यहां पर एक चीज दोस्तों मैंने जो बताई आपको दिमाग में रखना, हमने फॉर्मूला रखा है यहां पर प्रॉफिट के हिसाब से, selling price minus cost price के हिसाब से अगर प्लस में आ गई तो ठीक है, ऑब्वियस सी बात है प्रॉफिट हो गया, माइनस में आए थे तो क्या हो जाता, लॉस हो जाता दोस्तों। क्लियर है, ओके, एक बटा दस, क्लियर। अब ये क्या आया आपका प्रॉफिट आ गया, प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ, प्रॉफिट हो गया। प्रॉफिट परसेंटेज कैसे होगा दोस्तों, प्रॉफिट, प्रॉफिट कितना, एक बटा दस अपॉन कॉस्ट प्राइस दोस्तों, तो कॉस्ट प्राइस भी दोस्तों फ्रैक्शन में आप इसको उल्टा करके लिख दीजिए दोस्तों, अपॉन में लिखने के लिए, इंटू हंड्रेड आ गया दोस्तों आपका आंसर कितना, बीस परसेंट। I hope चीजें क्लियर हैं आपको। कैसे क्लियर है दोस्तों, जो मैंने आपको प्लस माइनस वाला दिखाया था आपको कंफ्यूज नहीं होना है आपको, फिर वो प्रॉफिट के हिसाब से ही करना है उसको, selling price minus cost price करके चलना है दोस्तों, आपको प्रॉफिट के हिसाब से चलना। प्रॉफिट प्लस में आ गया तो प्रॉफिट ही है, अगर वो प्लस में आ गई वैल्यू तो प्रॉफिट है दोस्तों, और माइनस में अगर ये वैल्यू आ गई होती तो वो लॉस हो जाता। हमने प्रॉफिट वाला फॉर्मूला रखना है यहाँ पर, ये समझ के चलिएगा आप इसमें, अदरवाइज तो कोई दिक्कत नहीं। अगर आप फिर भी कंफ्यूज हो रहे हो तो पता कर लेना इसमें से बड़ी नंबर कौन है। क्लियर, ओके। सबसे पहली चीज तो ये आ गई आपकी प्रॉफिट, सबसे पहली चीज आपकी प्रॉफिट की आ गई, फिर प्रॉफिट परसेंटेज आ गई। मुश्किल से पंद्रह से बीस सेकंड का आपको टाइम लगना है, क्वेश्चन बहुत ईजी है। इसी से रिलेटेड क्वेश्चन दोस्तों हम आपको कल के ऑनलाइन टेस्ट में रख देंगे, अपडेट कर देंगे, आप कीजिएगा। और भी इधर उधर से क्वेश्चन रखेंगे हम थोड़े से, आप इनको देखिएगा, प्रैक्टिस कीजिएगा। एक क्वेश्चन और देखते हैं दोस्तों, थोड़ा सा हटके क्वेश्चन है, दिमाग चलाओगे तो आपको भी आ जाएगा, लेकिन इसकी सिंपलेस्ट मेथड से हम आपको इसको सॉल्व करके बता देते हैं, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस भी एग्जाम्स के अंदर आते हैं। पंद्रह वस्तुओं का कॉस्ट प्राइस जो है बारह वस्तुओं के सेलिंग प्राइस के बराबर है दोस्तों। चीज वही है, इस पेन की बात कर लीजिए, टमाटर की बात कर लीजिए, पंद्रह टमाटर, पंद्रह नींबुओं की बात कर लीजिए दोस्तों, पंद्रह लेमन की बात कर लीजिए, पंद्रह लेमन आप जितने में खरीद करके लेके आए, पंद्रह लेमन दोस्तों जो सेलर जो खरीद करके लेके आया, वो उतने पैसे जितने लगे उतने पैसे उसने केवल बारह नींबू बेच के कमा लिए। समझ ले रहे हो, तीन नींबू उसके पास में बच गए, इसका मतलब तीन नींबू का उसको प्रॉफिट हो गया दोस्तों। तीन लेमन का उसको क्या हो गया दोस्तों, प्रॉफिट हो गया। समझ रहे हो दोस्तों, आपको इसको दो तरीकों से हम आपको इसको बताएँगे दोस्तों। पंद्रह वस्तुओं का कॉस्ट प्राइस जो है बारह वस्तुओं के सेलिंग प्राइस के बराबर है। इसका मतलब कितने नींबुओं का प्रॉफिट हो गया दोस्तों, पैसे तो हमारे पास में है ही नहीं, पैसों से मैं निकाल के देख लेंगे कितनों का प्रॉफिट हो गया दोस्तों। बारह की पंद्रह की जितनी कॉस्ट प्राइस थी उतनी उसमें कितने में निकाल ली दोस्तों, बारह नींबू बेच के कमा लिया। इसका मीनिंग समझ गए ना दोस्तों आपने। आपने ये पंद्रह पेन खरीदे, अब ऑब्वियस सी बात आपने प्रॉफिट के लिए खरीदा है, तो क्या किया दोस्तों, आपके जितने पैसे लगे, मान लीजिए पांच पांच हजार रुपए के हिसाब से पंद्रह के खरीद, पंद्रह दोस्तों आपने खरीदे तो कितने लग गए दोस्तों, पचहत्तर हजार रुपए लग गए आपके। पचहत्तर हजार रुपए दोस्तों आपने बारह को बेच करके ही कमा लिया। इसका मतलब आपने एक को ज्यादा में बेचा ना, अब आपका तीन पेन बच गए, तीन पेन बेचोगे दोस्तों वो उनकी क्या हो जाएगी दोस्तों, आपकी एक्स्ट्रा क्या हो जाएगी दोस्तों, आपकी एक्स्ट्रा इनकम हो गई आपकी, तीन की जो सेलिंग प्राइस बेचोगे। अब इस क्वेश्चन को दोस्तों करने के दो तरीके हैं दोस्तों। जो इजी मेथड है उसमें शायद आप थोड़े से कंफ्यूज हो सकते हो, लेकिन आप इसको सोचिएगा दोस्तों, उसने कितनी चीजें बचा ली, अब उसके पास में लास्ट में कितनी चीजें बची रह गई जो कि जिन पर वो क्या करेगा दोस्तों, पैसे कमाएगा। तीन पेन उसके पास में लास्ट में लास्ट में बच गए दोस्तों, तो प्रॉफिट कितना हो गया दोस्तों, तीन का हो गया। क्लियर है। अब आप कहोगे साहब तीन बट्टा क्रय वस्तु, इसका क्रय मूल्य लिखना है तीन बट्टा कॉस्ट प्राइस। कॉस्ट प्राइस कहां है दोस्तों, कॉस्ट प्राइस तो है ही नहीं आपके पास में। आपका दिमाग जाएगा डायरेक्टली पंद्रह वस्तुओं का कॉस्ट प्राइस, तो तीन बट्टा पंद्रह कर देते हैं। जी नहीं दोस्तों, कैसे, ये नहीं देखना दोस्तों, ये तीन का प्रॉफिट आपको किसकी कॉस्ट प्राइस पर होगा दोस्तों, जो बारह वस्तुओं की जो कॉस्ट प्राइस थी उस पर होगा। तीन बट्टा बारह इंटू हंड्रेड। आप समझ रहे हो दोस्तों, ये डील अब किस पर चल रही है, ये डील दोस्तों अब इन पंद्रह वस्तुओं पर चल रही है जो बारह वस्तुओं की बात करें, जिसके बारह बेच चुके हो दोस्तों, आप समझ रहे हो आप ये चीजें। वो पंद्रह को छोड़ दीजिए दोस्तों, पंद्रह में से तीन तो आपने बचा ली। अब कॉस्ट प्राइस की बात जब आएगी तो किसकी कॉस्ट प्राइस पे बात करोगे दोस्तों, कॉस्ट प्राइस बारह वस्तुओं वाली की बात कर रहे हैं, बारह पेन की बात करें तो तीन बट्टा बारह गुणा सौ। अगर कंफ्यूज हो गए हो तो दोस्तों छोड़ दीजिएगा इसको यहीं पर ही, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा तरीका हम आपको बता देते हैं, समझ रहे हो दोस्तों, बहुत ईजीएस्ट तरीका है। अगर ऐसा क्वेश्चन आता है दिमाग में, अगर ये चीज बैठ रही है तो घुमाना दोस्तों एक बार के लिए, आप इसी इसी चीज को जो मैं बता रहा हूं आपको इसको रिपीट करके देखना, शायद ये चीज आपको कहीं पर किसी की इजी ट्रिक में नहीं मिलेगी, लेकिन हम आपको बता दे रहे हैं। पंद्रह वस्तुओं की कॉस्ट प्राइस बारह वस्तुओं की सेलिंग प्राइस के बराबर, इसका मतलब बारह बेचते ही पंद्रह का वसूल हो गया उस दोस्तों उसको, उसका मतलब तीन उसके पास में बच गई, अभी भी तीन बच गई।
कॉस्ट प्राइस क्या आई दोस्तों? प्राइस तो कहीं लिखी हुई नहीं है। अब डील किस पे चल रही है दोस्तों? उन बारह पे चल रही है दोस्तों। इन बारह की कॉस्ट प्राइस जो थी, ठीक है ना, इन बारह पर चल रही है तीन बट्टा बारह गुणा सौ। समझ में आया तो ठीक है दोस्तों, अदरवाइज मिटा देते हैं, कोई बात नहीं। कॉस्ट प्राइस से कर लेते हैं, कॉस्ट प्राइस सेलिंग प्राइस से कर लेते हैं। मान लीजिए ये जो पंद्रह ऑब्जेक्ट थी, इनकी इनकी कॉस्ट प्राइस क्या थी? एक एक चीज को खरीदा कितने में? सौ सौ रुपए में खरीदा दोस्तों। आपको बुक्स में एक एक रुपए का मिलेगा, हम बता रहे हैं दोस्तों, जब सौ रुपए की बात करते हैं, परसेंटेज की बात करते हैं, तो दोस्तों या तो एक्स मानना है या दोस्तों सौ रुपए मानना है। आप एक्स मान के चलोगे तो भी ठीक है, लेकिन एक्स में अगेन कंफ्यूज हो जाओगे, वही सेम वाला वाली वो बात। आपने हर एक चीज की कॉस्ट प्राइस क्या की, कॉस्ट प्राइस क्या की दोस्तों, एक की क्या की, एक वस्तु की कॉस्ट प्राइस क्या है दोस्तों, सौ है, तो पंद्रह की कॉस्ट प्राइस क्या हो जाएगी दोस्तों, पंद्रह गुड्स की कॉस्ट प्राइस क्या हो जाएगी, पंद्रह गुणा सौ मतलब पंद्रह सौ रुपए। ये चीज दिमाग में आ जानी चाहिए दोस्तों, ऐसे ही मतलब समझ लो, एक की कॉस्ट प्राइस दोस्तों सौ है तो पंद्रह की क्या आ गई है, पंद्रह सौ आ गई है। अब देखिएगा सेलिंग प्राइस आपको क्या दे रखी है, बारह वस्तुओं के सेलिंग प्राइस दे रखी है दोस्तों, यहां पर किसके बराबर है, पंद्रह की कॉस्ट प्राइस के बराबर है। इसका मतलब ट्वेल्व गुड्स की जो कॉस्ट सेलिंग प्राइस है वो कितनी है, इनकी सबकी कॉस्ट प्राइस के बराबर है, इसका मतलब पंद्रह सौ रुपए है। समझ में आ गई दोस्तों बात, ये तो समझ में आ जानी चाहिए शायद। देखो पंद्रह की कॉस्ट प्राइस जो दे रखी थी सौ सौ रुपए के हिसाब से आपने मान ली साहब पंद्रह सौ रुपए की वो आइटम है सारे के सारे आपके पास में, एक का रुपया था सौ, पंद्रह सौ, पंद्रह के आइटम के हो गए पैसे पंद्रह सौ। अब इसने सेलिंग प्राइस किससे दे, किसकी दे रखी, बारह की दे रखी, और वो पता है दोस्तों आपको इसकी कॉस्ट प्राइस और इसकी सेलिंग प्राइस, बारह की सेलिंग प्राइस और पंद्रह की कॉस्ट प्राइस दोनों बराबर है, तो हमने ये लिखा दोस्तों। तो एक गुड की सेलिंग प्राइस क्या हो गई दोस्तों, पंद्रह सौ बटा बारह हो गई ना, पंद्रह सौ बटा बारह हो गई दोस्तों। हम देखेंगे दोस्तों इसमें और इसमें डिफरेंस, एक गुड की कॉस्ट प्राइस भी आपके पास में दोस्तों, मैथमेटिक्स में हजार तरीके होते हैं आपके, मैथमेटिक्स में एक नहीं दो नहीं दस दस बीस बीस तीस तीस तरीके होते हैं अपने क्वेश्चंस को करने का। देखिए बताते हैं दोस्तों, एक गुड की कीमत कितनी आ गई दोस्तों, इतनी आ गई। क्या डिवाइड होता है क्या, देख लेते हैं दोस्तों, ट्राई कर लेते हैं। अब इजी रहेगा दोस्तों कि एक चीज का ही निकालने आप डिवाइड कीजिए, देखिए आता है क्या, कोई दिक्कत नहीं, नहीं भी आएगा तो भी हम समझ जाएंगे इसको। थोड़ा सा दोनों चीजें दोस्तों किससे, तीन से डिवाइड हो रही है, पंद्रह भी तीन से डिवाइड होता है, बारह भी तीन से डिवाइड होता है। तीन से डिवाइड करोगे तो पांच सौ और तीन से डिवाइड करोगे तो दो, दोस्तों चार। इसको दोस्तों अगेन ये नंबर जो है दो से डिवाइड हो रही है। दोस्तों आप बोलोगे कि सर ये क्या बता रहे हो, दोस्तों हम ऐसे ही बताते हैं, अगर मैथमेटिक्स नहीं आती तो ये बेस्ट तरीका है। अगर आपकी मैथमेटिक्स जिस दिन इजी हो जाएगी दोस्तों, जिस दिन आप मैथमेटिक्स की प्रैक्टिस करने लग जाओगे उस दिन आपको ये हजार बट्टा चार नजर आता तो आपको समझ जाते हैं सर ढाई सौ आता है जी, पांच सौ बट्टा चार कितना होता है जी, सवा सौ होता है। कोई दिक्कत नहीं, नहीं आ रहा तो भी ऐसे डिवाइड करते हुए चले जाइए, सवा सौ रुपए।
एक चीज की सेलिंग प्राइस सवा सौ रुपए, एक चीज की कॉस्ट प्राइस दोस्तों सवा सौ रुपए। इसका मतलब जो चीज आपने सौ रुपए में खरीदी थी उसको सवा सौ रुपए में बेच दिया। प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ? प्रॉफिट हुआ दोस्तों। कितना हुआ? पच्चीस रुपए का हुआ। कितना परसेंट होगा? कॉस्ट प्राइस पे होगा दोस्तों। आपको वैसे तो समझ में आ गया, पच्चीस परसेंट का हुआ है, पच्चीस परसेंट प्रॉफिट हो गया दोस्तों इसमें। ये क्वेश्चन भी दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसके प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी हम आपको बताएंगे, कल के ऑनलाइन टेस्ट में आपको मिलेंगे, आप इसको समझ लीजिएगा दोस्तों। एक चीज की प्राइस देख लेना, मान लेना पहले कॉस्ट प्राइस सौ रुपए, तो जितनी भी दे रखी है उनकी उनको गुणा करके आ गई ना दोस्तों कि पंद्रह खरीदेंगे बीस खरीदेंगे तो उतने। अब दूसरी लाइन पकड़ना आपने, उनकी उनमें से बारह आपने बेच दी ना, बारह आप बेचोगे तो उसकी कॉस्ट प्राइस दोस्तों, उसकी सेलिंग प्राइस किसके बराबर है, जो इनके कॉस्ट प्राइस थी पंद्रह सौ के बराबर है। तो हमने कुछ अपने घर से नहीं लिखा दोस्तों, एक की निकाल ली, एक की सवा सौ रुपये आ गई, एक ही यहाँ पर सौ रुपए की चीज को आपने सवा सौ रुपये बेच दिया, पच्चीस परसेंट का फायदा हो गया। साफ सी बात है दोस्तों, पच्चीस बटा कॉस्ट प्राइस सौ, ये तो चीजें आपको इजीली समझ में आएंगी दोस्तों। ये भी दस मुश्किल से दस सेकंड का सवाल नहीं है दोस्तों। आप सोचोगे सर इतना तामझाम, जी नहीं दोस्तों, दस सेकंड से ज्यादा का सवाल नहीं है। कोई ये सोचता है कि DSSSB की मेरिट इतनी, DSSSB में क्वेश्चंस करने का टाइम नहीं मिलता दोस्तों। जिस दिन हमारी रीच पहुंच गई है ना लोगों के साथ में, nursingSmart, हम आज आपको दोस्तों एक बड़ा संकेत और दे देते हैं। कल को आप लोग बोल सकते हो, काफ़ी बच्चों की कॉल्स आती है, मैसेज आते हैं, काफ़ी बच्चे पूछते हैं कि सर अब की बार DSSSB में Nursing Officer की कट ऑफ क्या रहने वाली है, अलग अलग कैटेगरीज में पूछते हैं दोस्तों। कैटेगरीज में तो हम नहीं बता सकते, लेकिन जनरल की मेरिट हमने बच्चों को जितनी बताई है, डरावनी मेरिट बताई है आप लोगों को, रीजन दोस्तों हमने उनको बताया है, इसलिए बेहतर है पढ़ाई शुरू कर दें दोस्तों, बेहतर है पढ़ाई शुरू कर दें। कोई बच्चों ने अगर ये फॉर्मूला अपने घर में निकाल रखा है ना कि मैथमेटिक्स मेरे को भी नहीं आती तो दूसरों को भी नहीं आती, फार्मूला तो सही है दोस्तों, लेकिन अब आएगी, अब आएगी दोस्तों और बहुत अच्छे से आएगी। इतने दिन बच्चे नर्सिंग के, के नर्सिंग वाले सेक्शन से टाइम बचा करके मैथमेटिक्स में इन्वेस्ट करते थे, अब बच्चे मैथमेटिक्स से टाइम बचा करके, रीजनिंग से टाइम बचा करके और कहीं इन्वेस्ट किया करेंगे। समझ लीजिएगा दोस्तों, अब से आपको बच्चों को जो पढ़ रहा है, अब उसके दिमाग में जो DSSSB अगर nursingSmart पे पढ़ रहा है दोस्तों, उस बच्चा, उस बच्चे के दिमाग में एक महीने बाद में ये चीज तो कतई नहीं रहेगी कि 200 क्वेश्चन का जो टाइम है वो 120 सेकंड, जो 120 मिनट जो मिलता है DSSSB में वो कम है। जी नहीं, आप खुद बोलने लग जाओगे अब ये बात। दोस्तों एक और बहुत अलग क्वेश्चन है, लेकिन अब आप अगर पीछे की क्लासेज को, पीछे के सेशन को अगर आप रिकॉल करेंगे तो ये क्वेश्चन हम आपको बता चुके हैं पिछली क्लास और आज को मिला करके। लेकिन मैं समझता हूं अगर जैसे ये क्वेश्चन हमने रखा होता, आप लोगों ने कंप्लेंट करी होती कि सर ये तो आपने नहीं बताया, कोई दिक्कत नहीं दोस्तों, हम रिपीट कर देते हैं।
आपका कंफर्ट दोस्तों हमारे लिए सर्वोपरि है, लेकिन उस कंफर्ट से आपको थोड़ा सा बाहर भी निकलना होगा, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन में आपको दिमाग दौड़ाना पड़ेगा। अब देखिए दोस्तों, इसका आधा पार्ट हमने आज बता रखा है, आधा पार्ट हमने पहले बताया है, दोनों को कंबाइन करके दोस्तों इस क्वेश्चन को कर लेते हैं। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, एक रुपए के छह की रेट से नींबू खरीद करके, लेमन खरीद करके 20% प्रॉफिट कमाने के लिए एक रुपए के कितने लेमन बेचने होंगे। इस क्वेश्चन को देखते ही आप कंफ्यूज हो गए दोस्तों, समझ लो उसमें जो लिखा है हमने बता रखा है आपको, क्या बता रखा है, एक रुपए के छह की रेट से लेमन खरीद लिए, इसका मतलब कॉस्ट प्राइस दोस्तों ये पार्ट हमने आज बता दिया, एक रुपए के कितने नींबू खरीदे, छह खरीदे, यही कॉस्ट प्राइस है दोस्तों उसकी। अब क्या कह रहा है, बीस परसेंट प्रॉफिट कमाना है, प्रॉफिट कितना है दोस्तों उसका, बीस परसेंट चाहिए ही चाहिए दोस्तों। प्रॉफिट क्या चाहिए दोस्तों, बीस परसेंट आपको चाहिए। <clears throat> तो अब बोल रहा है कि एक रुपए के कितने नींबू बेचें दोस्तों। तो दोस्तों ऐसा ही ऐसा एक क्वेश्चन हम आपको और कराएंगे, यही नहीं एक क्वेश्चन और कराएंगे। अब क्या पूछ रहा है आपको, कॉस्ट प्राइस ये है, प्रॉफिट ये है दोस्तों, तो सेलिंग प्राइस आपको पूछ रहा है, ये बोल रहा है ना एक रुपए के कितने नींबू बेचे, कंफ्यूज नहीं होना दोस्तों आपको। सेलिंग प्राइस पूछ रहा है दोस्तों आपसे, तो सेलिंग प्राइस कैसे निकालेंगे दोस्तों, कॉस्ट प्राइस का 20% पहले तो निकालो और फिर उसमें जोड़ो, ऐसा तामझाम हम नहीं करेंगे। कॉस्ट प्राइस का डायरेक्टली दोस्तों हम 120% निकाल लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। कॉस्ट प्राइस क्या है दोस्तों, एक एक बट्टा छह है, 120% निकालने के लिए दोस्तों 120 बटा सौ हमने कर दिया, छह बीस और ये लो दोस्तों पांच, ठीक है ना दोस्तों। क्या है आपके पास में एक बट्टा पांच, ये क्या हुआ दोस्तों, एक रुपए सेलिंग प्राइस एक बट्टा पांच का मतलब क्या हुआ दोस्तों, कॉस्ट प्राइस एक बटा छह का मतलब क्या था, कॉस्ट प्राइस एक बटा छह का मतलब था एक रुपए के छह नींबू, तो सेलिंग प्राइस का भी यही मतलब है दोस्तों, एक रुपए के पांच नींबू बेचोगे तो बीस परसेंट प्रॉफिट हो जाएगा। समझ रहे हो दोस्तों, बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा हद इजी क्वेश्चन है दोस्तों, जिसको बोलते हैं ना मलाई क्रीम क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत इजी क्वेश्चन दोस्तों, ऊपर से मलाई उतारनी है और डायरेक्ट गप, ठीक है, वैसा क्वेश्चन है। एक रुपए के छह नींबू मतलब कॉस्ट प्राइस, सेलिंग प्राइस क्या करोगे दोस्तों, कॉस्ट प्राइस का 120% डायरेक्ट निकाल लीजिए। या आपसे क्वेश्चन आ जाता है कि साहब उसको 20% लॉस पर बेच दिया, तो इसका मतलब कितने एक रुपए के कितने नींबू बेचे, तो आपने क्या कर देते दोस्तों, इसको कॉस्ट प्राइस का 80% निकाल लेते दोस्तों, क्वेश्चन आ जाता हमारा, तो कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे ही करना दोस्तों, सेम ऐसा क्वेश्चन जिसमें हमें कॉस्ट प्राइस निकालनी पड़ेगी, ऐसा क्वेश्चन हम आपके साथ में और शेयर यहाँ पर करने वाले हैं। बहुत ईजी क्वेश्चन है, आप खुद अंदाजा लगा लीजिए दोस्तों अब कितना टाइम लग रहा है एक एक क्वेश्चन में। <clears throat> दोस्तों ये भी वैसा ही क्वेश्चन है जिसका आधा पार्ट हमने आज बताया है, आधा पार्ट दोस्तों हमने पहले बता चुके हैं। एक रुपए की बारह टॉफी बेचने पर बीस परसेंट लॉस होता है। आप सोच रहे होगे सर ये कौन से जमाने की बात कर रहे हैं, हम अपने ही जमाने की बात करेंगे, साथ में आप लोगों के ज़माने की भी बात करेंगे दोस्तों। एक रुपए में दोस्तों हम हथेली भर कुछ खरीद लिया करते थे, उस समय पच्चीस पैसे में मूंगफली आ जाया करती थी। आप बोलोगे सर इतनी एज हो गई है क्या? जी हो गई है दोस्तों।
एक रुपए की बारह टॉफी बेची आपने, <clears throat> एक रुपए की बारह टॉफी दोस्तों सेलर ने बेची तो लॉस हो गया कितना, बीस परसेंट का। अब आपने कहा यार कि यार प्रॉफिट कमा भाई, तो बीस परसेंट प्रॉफिट कमाने के लिए वो आपसे पूछ रहा है कि साहब तो कितने बेचूं मैं एक रुपये में ना, मेरे को हिसाब नहीं पता कि कैसे नहीं बेचूं, ऑब्वियस सी बात है कम करनी पड़ेगी उसको। तो देख लेते हैं दोस्तों, एक रुपये की बारह टॉफी बेचने पर उसको <clears throat> बीस परसेंट का लॉस हो रहा था, तो प्रॉफिट कमाने के लिए कितना करना पड़ेगा। कॉस्ट प्राइस दोस्तों आपको समझ में आ रही है कि यहां पर कहीं दे रखी है रुपए, एक रुपए की बारह टॉफी बेचने पर दोस्तों ये तो सेलिंग प्राइस दे रखी है, कॉस्ट प्राइस तो दे ही नहीं रखी है आपको। कोई बात नहीं, सेलिंग प्राइस आपको दे रखी है। सेलिंग प्राइस कितनी दे रखी है, एक रुपए की बारह टॉफी बेचने पर, यही सेलिंग प्राइस है दोस्तों। क्या हो गया दोस्तों, लॉस हो गया, कितना हो गया, बीस परसेंट का लॉस। कितना हो गया दोस्तों, बीस परसेंट का लॉस हो गया। एग्जाम में नहीं लिखनी दोस्तों ये चीजें, हम बता रहे हैं। तो दोस्तों कॉस्ट प्राइस निकालते हैं सबसे पहले। कॉस्ट प्राइस कैसे निकालते हैं आप, सौ बटा लॉस को दोस्तों, लॉस हो रहा है तो क्या करोगे, सौ में से माइनस करोगे अस्सी इंटू क्या हुआ दोस्तों, सेलिंग प्राइस कितनी है, एक बटा बारह, कितना आएगा, दोनों के दोनों नंबर बीस से डिवाइड हो रही है तो बीस चार अस्सी, बीस पांच सौ, पांच बटा बारह चौक अड़तालीस दोस्तों, और तो डिवाइड नहीं हो रही। कॉस्ट प्राइस का मतलब क्या आ गया दोस्तों, पांच रुपए की अड़तालीस दे दे। इसकी कॉस्ट प्राइस क्या थी दोस्तों, पांच बटा अड़तालीस। इसको वर्ड्स में बोले तो पांच रुपए में वो अड़तालीस दे रहा था दोस्तों, एक तरीके से ना, क्लियर कट समझ रहे हो दोस्तों आप। कॉस्ट प्राइस का मतलब था पांच रुपए में अड़तालीस खरीदी है दोस्तों उसने। लेकिन आपको क्वेश्चन पूछ रहा क्या रहा है, एक रुपए में कितनी टॉफी बेचनी चाहिए दोस्तों, क्या करने के लिए, बीस परसेंट प्रॉफिट कमाने के लिए। तो दोस्तों अब, अब आपको क्या निकालना है, सेलिंग प्राइस निकालनी है। नहीं, सेलिंग प्राइस क्या होती है दोस्तों, कॉस्ट प्राइस का बीस परसेंट प्रॉफिट के साथ में, तो एक सौ बीस परसेंट निकाल लीजिए। क्या है दोस्तों कॉस्ट प्राइस क्या है, पांच बटा अड़तालीस इंटू एक सौ बीस परसेंट, ये आ गया दोस्तों। मिटा दूं क्या इसको, जी मिटा देते हैं। देखिएगा दोस्तों कैसे आएगा, बीस पांच सौ, ये दोस्तों छह, और दोस्तों ये कितना आ गया, आठ से अड़तालीस, एक बट्टा आठ आ गई दोस्तों सेलिंग प्राइस। इस सेलिंग प्राइस का मतलब क्या है, एक रुपए की आठ टॉफी बेचिए आप, एक रुपए की आठ टॉफी बेचिए आप, तो आपको बीस परसेंट प्रॉफिट हो जाएगा। पहले ज्यादा दे रहे थे दोस्तों इसलिए लॉस हो रहा था, अब एक रुपए की आप आठ बेच दीजिए, आपको प्रॉफिट हो जाएगा। क्वेश्चन दोस्तों बहुत सिंपल है, ये क्या करना था आपको, सेलिंग प्राइस दे रखी थी, कितनी दे रखी थी, एक बट्टा बारह दे रखी थी, क्लियर है। तो क्या हो रहा था, लॉस हो रहा था। आपने कॉस्ट प्राइस निकालने के लिए आपने क्या करना होता है दोस्तों, हमेशा जब भी Profit Loss दे रखा हो और सेलिंग प्राइस दे रखी हो, आप पिछली क्लास को रिकॉल कीजिएगा दोस्तों, कॉस्ट प्राइस निकालने के लिए सौ बट्टा प्रॉफिट या लॉस जो भी दे रखा है दोस्तों, प्रॉफिट दे रखा होता तो सौ में प्लस करके यहां पर लिखेंगे, लॉस दे रखा है तो माइनस करके लिखेंगे, अपॉन अस्सी इंटू सेलिंग प्राइस एक बट्टा बारह। डिवाइड कीजिए दोस्तों इनको, बीस से डिवाइड हो रही है, चार पांच से डिवाइड हो रही है दोस्तों, पांच बट्टा अड़तालीस, ये आपकी क्या आ गई दोस्तों, कॉस्ट प्राइस आ गई। अब नई सेलिंग प्राइस पूछ रहा है दोस्तों नहीं आपसे, तो क्या होगी दोस्तों, कॉस्ट प्राइस का बीस परसेंट प्रॉफिट चाहिए तो उतना ही प्रॉफिट परसेंटेज एक सौ बीस परसेंट सौ में जोड़ करके पांच बटा अड़तालीस का एक सौ बीस परसेंट दोस्तों क्या होगा, बीस पांच। ये दोस्तों आप देखिए कितना टाइम लग रहा है आपको दोस्तों, एक बटा आठ आया, एक बटा आठ का मतलब क्या है, एक रुपए की आठ टोपी आप बेचिए, आपका क्वेश्चन आ गया, आंसर आ गया, बीस परसेंट आपको प्रॉफिट हो जाएगा। आज के इस सेशन का दोस्तों लास्ट क्वेश्चन हम देखने जा रहे हैं। क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों ये भी। यदि किसी चीज को आपने पांच परसेंट लॉस की जगह पांच परसेंट प्रॉफिट पर बेचते तो आपको सड़सठ रुपए बीस पैसे ज्यादा मिल जाते। कॉस्ट प्राइस क्या है दोस्तों इसकी? किसी चीज को आपने पहले क्या किया, पांच परसेंट लॉस पर बेच दिया, आपको कोई महानुभाव मिले कि यार इसको पांच परसेंट प्रॉफिट पर आप बेचते हैं ना तो इतने पैसे आपको ज़्यादा मिलते हैं। कॉस्ट प्राइस क्या है दोस्तों इसकी? दोस्तों बहुत सारे तरीके होंगे इसके एग्जाम के, इसको एग्जाम में करने के। आप थोड़ा सा अपना दिमाग खोलिएगा, दिमाग खोलिएगा, आप सोचिएगा कि उसकी कॉस्ट प्राइस मान लीजिए सौ रुपये थी, मान लीजिए आपकी इसकी कॉस्ट प्राइस सौ रुपये थी, तो पहले केस में, पहले केस में आपने एस पी वन दोस्तों, ये मैं लिख देता हूं, इसको मैं, इसको मैं एस पी एल कर देता हूं दोस्तों, जहां पर आपको लॉस हो रहा था उस केस में आपने उसको कितने में बेच दिया, पांच परसेंट लॉस में बेच दिया, मतलब 95 में बेचा तभी तो लॉस हुआ। समझ रहे हैं दोस्तों आप? कोई सौ रुपए की चीज थी, पहले केस में दोस्तों आपने कितने में बेच दिया उसको, 95 में बेच दिया। दूसरे केस में दोस्तों, दूसरे केस में यानी जिसमें प्रॉफिट हो रहा था उस केस में आपने इसको कितने का बेच दिया दोस्तों, एक सौ पांच रुपए का बेच दिया, पांच रुपए ज्यादा में बेचा दोस्तों। क्लियर है? अब आपको ये बोल रहा है कि तो आपको सड़सठ रुपए बीस पैसे आपको ज्यादा मिलते हैं। कौन से दोस्तों, इस वाले और इस वाले में डिफरेंस जो है वो सड़सठ रुपए बीस पैसे ज्यादा बता रहा है, लेकिन आपके पास तो डिफरेंस कितना है दोस्तों, दस रुपए का ही है, तो कोई दिक्कत नहीं दोस्तों, हम सौ रुपए पे निकाल लेते हैं कितना डिफरेंस हो। अब दोस्तों इस क्वेश्चन को आप देखिए, इस सिचुएशन में, इस सिचुएशन में क्या है दोस्तों, जो दस रुपए का जो डिफरेंस है वो किसके बराबर है, सड़सठ रुपए बीस पैसे के बराबर है। यानी कि दस रुपए जो हैं वो किसके बराबर हैं दोस्तों, सड़सठ रुपए बीस पैसे के बराबर हैं। एक रुपया किसके बराबर हो गया दोस्तों, सड़सठ रुपए बीस अपॉन दस रुपए के बराबर हो गया। सौ रुपए कॉस्टिंग प्राइस में दोस्तों किसके बराबर हो जाएगा, सौ रुपए दोस्तों किसके बराबर हो जाएंगे, सड़सठ पॉइंट दो जीरो अपॉन दस इंटू सौ हो जाएगा दोस्तों। ये कट गया, दस से ही मल्टीप्लाई हो गया, छह सौ बहत्तर रुपये आ गए दोस्तों। क्लियर है क्या ये चीज? दूसरे मेथड से बताएं क्या, सोचिएगा दोस्तों, सबसे इजी मेथड है ये। किसी चीज़ की आपने कॉस्ट प्राइस क्या रख ली, सौ रुपये रख ली, तो दोस्तों पहले लॉस वाली केस में क्या थी, पचानवे रुपये उसकी हो गई, प्रॉफिट वाले केस में दोस्तों एक सौ पाँच रुपये होगी। दोनों का डिफरेंस देखिए दोस्तों, दस रुपये, ये दस रुपये वही डिफरेंस है जो कि आपको सड़सठ रुपये बीस रुपये का डिफरेंस बता रहा है, ठीक है ना। किसी सिचुएशन में सड़सठ रुपये बीस पैसे का जो डिफरेंस जो हो रहा है वो दोस्तों दस रुपए पे ये डिफरेंस आ रहा है, तो सौ रुपए पे कितना डिफरेंस हो जाएगा आप ये समझ लीजिए। वही कॉस्ट प्राइस है, कॉस्ट प्राइस वही थी ना दोस्तों, सौ रुपए थी, तो दस रुपए पे इतना डिफरेंस आ रहा है तो सौ रुपए पे कितना हो जाएगा दोस्तों, दस रुपए पे इतना डिफरेंस है तो सौ रुपए पे छह सौ बहत्तर रुपए का डिफरेंस हो जाएगा दोस्तों। इतना तामझाम की जरूरत नहीं है, आप इसको एक स्टेप तो माइनस में जाएगी। ये चीज़ें आप क्लियरली बहुत इजीली आप कर सकते हो। अगर दोस्तों आप इस क्वेश्चन को अगर एक्स मान के करोगे तो भी देखिए थोड़ा सा दोस्तों ज़्यादा लेंदी तो नहीं होगा, लेकिन थोड़ा सा देखिएगा आपने कॉस्ट प्राइस आपने क्या मान ली उसकी, एक्स रुपए मान ली, क्लियर है, एक्स रुपए आपने कॉस्ट प्राइस मान ली। तो दोस्तों लॉस वाली सिचुएशन में क्या था, ये क्या थी दोस्तों, एसपी क्या थी, सेलिंग प्राइस क्या थी भाई, लॉस वाली सिचुएशन में एसपी क्या थी, पांच परसेंट लॉस हुआ तो मतलब 95% हो गया ना किसका, सेलिंग प्राइस निकालने के लिए हमेशा क्या करेंगे, कॉस्ट प्राइस का परसेंटेज लॉस या परसेंटेज प्रॉफिट कर देंगे। यहां पर लॉस में हो रहा है तो दोस्तों 95% किसका, एक्स का, तो क्या हो गया 95 एक्स अपॉन 100 आ गया। प्रॉफिट वाली कंडीशन में दोस्तों क्या हो गया, 105% हो गया दोस्तों, 105 किसका, एक्स का, 105 एक्स हो गया दोस्तों। ज्यादा कौन सा, ऑब्वियस सी बात है दोस्तों, आपको ये ज्यादा है, प्रॉफिट वाली वैल्यू ज्यादा है, इससे ज्यादा है, दोनों को माइनस कीजिए, 105 बट, एक्स बटा सौ माइनस ninety five x upon hundred किसके बराबर है दोस्तों, आपको बता रखा है ये सड़सठ पॉइंट टू जीरो के बराबर है। आपको एक्स की वैल्यू ही तो निकालनी है दोस्तों, एक्स की वैल्यू निकालनी है। तो आपने क्या किया दोस्तों, 100 यहां पर एलसीएम आ रहा था, एक सौ पांच x minus ninety five x is equal to seventy sixty seven point two zero आ गया दोस्तों। इसको आप उधर ले जाइए दोस्तों, दोनों को माइनस करोगे तो टेन एक्स आएगा, इसको उधर लेके जाओगे तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, छह हजार दो सात सौ बीस रुपये आ गया दोस्तों। मल्टीप्लाई करके एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, इसको अगेन टेन से डिवाइड कर दीजिए दोस्तों, छह सौ बहत्तर रुपये आ गए। देख लीजिए दोस्तों, ये कॉन्सेप्ट क्लियरेंस की बात है। जिस दिन आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया, इस तरीके से करने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको। आपको पता है पचानवे रुपये में बेचा और एक सौ पाँच रुपये में बेचा, दोनों में जो डिफरेंस है वो सड़सठ रुपये बीस पैसे के बराबर है, यानी दस रुपये का डिफरेंस इसके बराबर है, तो सौ रुपये का डिफरेंस कितने के बराबर होगा, वही इसकी कॉस्ट प्राइस है दोस्तों। आज के सेशन में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ। Thank you.